कल दितिय चरण का मद्दान होना है पहले चरण के 21 राज्यों के 102 लोगसवा सीटों पर जो चनाओं के रुजान है वे रुजान बताते हैं कि पुरे देश के अंदर एक ही आवाज गूज रही है और वह आवाज है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मोदी सरकार का बैन और भायों जो ये पुरे देश के अंदर की आवाज है ये आवाज वाज है जो दस वर्स के अंदर मोदी जी के नित्रत्व में एक बदलते वे भारत को हमने देखा है बेन और भायों कैसा भारत जिस भारत का दुनिया के अंदर सम्मान है जिस भारत के अंदर सब को सुरक्षा है सीमाय सुरक्सित है आतंगबाद और नकसलबाद को उसकी सही जगे पहुचाने का काम किया गया है बेकास के बड़े-बड़े कार्यों हो रहे हैं गरीब कल्याण करी योजनाओं का लाग बिना भेदवाओं के समाज के प्रतेक तबके को प्राप्त हो रहा है वेन और भाईयों गरीबों के नाम पर आने वाले चाती के नाम पर सासन करने वाले लोगों ने करीबी गरीब को उसका हक देने का काम नहीं किया मोदी जी ने दस वर्स के अंदर जो प्रियास किये इन दस वर्सों के प्रिवासों का परनाम है कि पचीस करोड लोग गरीबी रेखा से उब रहे हैं 80 करोई लोग फ्रीमेर आसन की सुविधा का लाप प्राप्त कर रहे है 60 करोई लोगों को आयुस्मान भारत में 5 लाख रुपे की सास्ते पीमा का कबर मिला है और 50 करोई लोग बेश के अंदर ऐसे हैं जिन गरीबों के जंदन एकाउंट खोल करके उन्हें सासन की योजना सीधे उनके खाते में पहुँच रही है बेन और वाईयों 12 करोई किसानों को प्रदानमंत्री किसान सम्मान निदी का लाप 12 करोई गरीब घरों में सोचारे का निर्माण 12 करोई लोगों में रसोई गैस का सिलेंडर बितुरित होना 10 करोई लोगों 10 करोई मेला स्वें से भी समों के माध्यम से मेलाओं को अर्थिक स्वावलंबन की और अग्रसर करना 4 करोई गरीबों के मकान बन जाना और धाई करोड घरों तक बिजली पहुचाने का काम मोधी जी के नित्रित्व में भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने देश के अंदर हर गाँ हर गरीब हर किसान हर नौजवान और हर महिला के जीवन में खुसाली लाने के लिए किया बैन और भाईयों एक तरह बिकास और विकसित भारत की संकल्पना के साथ मोधी जी इस 2024 के लोग सवाचनाव में आपके सामने है और दूसरी वर सपा कॉंग्रेस का इंडिकर बंदन और पोजन समाजवादी पार्टी अपने अपने कुनवे के साथ फिर से इस चनाव में आ गई है चनाव के पहले लोग दिखाई नहीं देते चनाव के दोरान आकर के तमाम परकार के राग अलापते वे दिखाई देते हैं मैं पूछना चाहता हूँ बेहन और भाईो आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ आप से एक बार समाजवादी पार्टी से पूछिए कि समाजवादी पार्टी एक तो बात कहे कि जब अयोध्या में प्रभु स्री राम लला की 500 वर्सों के बाद प्रांड प्रतिष्टा की बात आई तो कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के लोगों ने कारिक करम का बहिस्कार क्यों किया क्या युद्या में राम लला का भव्य मंदिर नहीं बनना चाहिए था क्या आप राम मंदिर के पक्स में हैं या विरोध में आप पक्स में हैं ना राम मंदिर बनना चाहिए ना समाजवादी पार्टी ने या कॉंग्रेस ने विरोध किया बैनो और भाईयों मुझे एक बात बताओ क्या सपा को कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन करना चाहिए था क्या अच्छा जो कॉंग्रेस कहती है कि राम और कृष्ण हुए ही नहीं यानि राम के स्टित्व को भी जुटलाते हैं भगवान कृष्णि के स्थित्तों को भी जुटलाते हैं और फिर भी समाजवादी पार्टी जबर्जत्ती कॉंग्रेस के गले में हार बनना चाहती है ये तो है इनके हाल और ये किसके लिए आपने कल कॉंग्रेस के एक महत्वपूर्ण नेता के सलाकार के बक्तब्य को आपने पढ़ा होगा उन्होंने क्या बक्तब्य दिया उन्होंने बक्तब्य दिया उनका बक्तब्य है कि देश के अंदर कॉंग्रेस के नित्रत्व की सरकार आईगी तो विरासत टैक्स लगाएगी बैन और भाईयों ये विरासत टैक्स क्या है मालूम है आपको ये विरासत टैक्स है कि आपके बाब दादों ने जो संपत्ती अर्जित की है इस संपत्ती के बाद आदी संपत्ती कॉंग्रेस और सभात के लोग घड़प लेंगे आपको संपत्य से बंचित करने का एक कुछित प्रयास दूसरा इनके दोरा कहा जा रहा है कल कॉंग्रेस के लोगों ने करनाटक के अंदर क्या किया करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार है उन्हाने का OBC के आरक्सन में उन्हाने 32, 20 आरक्सन बेन और भाईों मुस्लिम लोगों को दे दिया यानि कॉंग्रेस OBC के पिछडी जाती के लोगों के आरक्सन को डखेटी डालने का काम कर रही है उसको बांटने का काम कर रही है और ऐसा नहीं कि पहली बार हो रहा है याद करिए जब कॉंग्रेस ने तृत्व की UPA सरकार थी और सपा और बस्पा दोनों कॉंग्रेस ने तृत्व की UPA सरकार का समर्थन कर रही थी उस समय क्या आलन था उस समय उन्होंने एक जश्टिर रंगनात मिस्रा कमेटी गठित की थी उस कमेटी ने संस्तुति की थी कि मुसल्मानों को भी पिछडी जाती में और नुसुची जाती में सामिल करके आरक्सन का लाब जो पिछडी जाती के लोगों को मिला उनमें से कुछ को कटोती करके मुसल्मानों को दे देना चाहिए कुछ को नुसुची चाहती को दे देना चाहिए ये तो कॉंग्रेस ने तृत्व की मनसा थी यही नहीं सच्चर कमीटी की रिपोर्ट भी किसी बात की और इंगित करती है ये भी कॉंग्रेस नेगटीब की थी और आज जब कॉंग्रेस आई है तो कॉंग्रेस यही कहती है फिर से कॉंग्रेस यही कह रही है कि आएंगे तो देश के संसादनों पर फिर से मुसल्मानों का अधिकार हो इसकी वे वकालत करेंगे बैन और भाईयों यहां का हिंदू कहा जाएगा यहां की अनुसुची जाती जन चाती के लोग पिछड़ी चाती के लोग कहा जाएंगे बावा साथ भीमराओं बेट करके संभीदान को यह लोग अपानित करना चाते हैं एक कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के लोग देश की कीमत पर राजनीती करना चाते हैं और इसलिए आपसे मैं कहने के लिए आया हूँ ये चुनाव के लोग सामन ने चुनाव नहीं है बेन और वाईो देश के भाग्य को बनाने वाला चुनाव है आपने मोदी जी को दो हजार चौदा में वोड दे करके देश की सत्ता सौपी तो मोदी जी ने देश की तस्वीर और तक्दीर को बदलने का काम किया कॉंग्रेस के हाथों में सत्ता थी देश के अंदर आतंकी वारदात होती थी कल मैं समाजवादी पार्टी की इस चेत्री के एक नेत्री के बयान को पढ़ रहा था और भैइन और भैयों इसके द्वारा कहा गा रहा था कि मोदी जी ने जो बात कह दी है कि एक कॉंग्रेस का घोशना पत्र कहता है कि हम गरीबी हटाएंगे अरे गरीबी हटाओं का नारा कॉंग्रेस का आज से है क्या आज से 54 साल पहले सीमती इंद्रा गांदी जी ने 1970 में नारा दिया था गरीबी हटाओं का और 54 वर्स के बाद उनका पोता भी वही रोटोता रतंद कर रहा है कि हम गरीबी हटाएंगे अरे 2200 तक सासन किये थे तब तो कुछ करनी पाए थे और आज गरीबी हटाओं की बात याद आ रही है जब कॉंग्रेस की सत्ता भी तो गरीब भूकों मरता था किसान आत्मत्या करता था बेटी और ब्यापारी ये सुरक्सिती और नौजवान पलाइन करता था आज कहते हैं गरीबी हटाएंगे और गरीबी कैसे अटाएंगे गरीबी हटाने के लिए कह रहे हैं कि हम आपकी प्रौपर्टी का सरवे करवाएंगे यानि आपके बादादों ने आपके माबापने अगर कोई मकान एक सहर में बना दिया एक गाओं में बना दिया आपके परिवार में पांच लोग हैं और चार दो कमरों में रह सकते हैं चार कमरे हैं तो दो कमरे को ये लोग कॉंग्रेस और सपा के लोग हड़पने का कारे करेंगे हम सर्वे करा देंगे मेनत करेगा हमारा कादमी और हड़पने के लिए फिर एक कॉंग्रेस और सपा की गुंडों को आभे चुड़ देंगे के वे आपकी संपत्मी कॉडपने का काम करेंगे क्या ये अधिकार देंगे आप लेकिन कॉंग्रेस और सपा का इंडी गड़बंदन का घोशना पत्र इस बात को कहता है और बेन और बायों में उनका बयान पढ़ रहा था कह रहे थे कि मोदी जी ने कहा है कि माता बेनों के मंगल सूतर पर भी संक्ट आने वाला है हमारी हिंदुस्तान के संस्कृतिय सिश्ला चार है परपड़ा है कि हमारी माता बहने इस तरी धन के रूप में जेवर को अपने आज समाल करके रखती है दुनिया के अंदर कहीं नहीं मिलता क्यों हिद्वस्तान में हमारी बान माता ये बहने रखती है जेवर मंगल सूतर भी होता है गले का हार भी होता है एक किलो तक का सोना जरूर मिल जाएगा क्योंकि वही उसकी अमानत होती है वही उसका संसकार होता है और फिर वही अपने आने वाली पीड़ी को विरासत में देती है अपनी पहू को देती है अपनी बेटी को देती है कॉंग्रेस की लोगों की बुरी दृष्टी उस पर है और प्रणार मंत्री मोधी जी ने उसी और इसारा किया था लेकिन बड़ा हस्यासत बयान यहां से समाजवादी पार्टी की नित्विक आया उनके द्वारा कहा जा रहा है कि मोधी जी पुलुवामा के सहीतों के जो बिद्वा है उनके मंगल सूत्र का क्या हुआ वहन और वायो हम भी पूछना चाहते हैं समाजवादी पार्टी की नित्री से जिन राम भक्तों का लहू समाजवादी पार्टी की सरकार में अयोध्या में बहाने का कार समाजवादी पार्टी की सरकार ने किया था और नाजवादों की परिवार की बिद्वाओं का क्या हुआ उनके मंगल सूत्र का क्या हुआ हम प्रस्ट ने पूछना चाहते हैं बेहन और भाईयों और ये प्रस्ट ने आपको भी पूछना चाहिए स्वर्गिये कल्यान सिंग जी ने अपना पूरा जीवन उत्तर प्रदेश के विकास के लिए और सिराम जनम भूमिक ले समर्पित किया था कल्यान सिंग जी की मिर्तु ही होता है मिर्तु होती है मुलाइम सिंग जी की मिर्तु पर मैं स्वयम उनके पैत्रिक गाओं में आया था और सेफ़ई में आकर कि मैंने स्वयम वहां सरदान जली अरपित की थी क्योंकि वे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में उनकी कुषन कुष सेवा ही तो थी मैं आया था मेरी पार्टी के लोग आये थे प्रदान मंत्री जी ने सोग बेक्त किया था लेकिन स्वर्गिय कल्यान सिंग जी की मिर्तु पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्स और समाजवादी पार्टी की तरफ से कोई सोक सम्मेदना नहीं प्रक्त की गई बेन और भाईयों सुरकिय कल्यान सिंग जी के साथ इस परकार करें द्माओ और अभी आपने देखा होगा एक माफिया मरा था उस माफिया के लिए फातिया पढ़ने के लिए समाजवादी पार्टी के लोग कैसे बिद्वा बिलाब कर रहे थे यह अभी द्रिस्या आपने देखा होगा क्या उत्तरब्रदेश में इन माफियाओं को इसी प्रकार से जैसे सफाकी सरकार के समय में यह लोग त्यापारियों पर कहर परपाते थे बेटी की सुरक्सा में सेज लगाने का कारी करते थे क्या इस प्रकार की छूट मिलनी चाहिए क्या क्या मिलनी चाहिए क्या नौजवानों के साथ खिलवार करने की छूट मिलनी चाहिए क्या और मैं पूछना जाता हूँ फिर समाजवादी पार्टी की नेत्री से वे जवाब दे इन माफियाओं के द्वारा गाजीपूर में भारती जन्ता पार्टी के विधायक ग्रिश्नानंद राय समेश छे छे लोगों की हत्या एक साथ की गई थी एक साथ की गई थी सिमती अलका राय भी तो हमारी पिधायक थी क्या उसके मंगल सोत्र की भी कभी चिंता हुई समाजबादी पार्टी के लोगों को जो लोग मारे गए थे क्रिश्नानंद राय के साथ सहीद हुए थे उनकी पिद्वाओं का क्या हुआ नंद किसोर रुंगता विसेंदू परिशत के अंतराश्ट के कोसा द्यक्स थे नंद किसोर रुंगता के निर्मा महत्या कर दी गई थी अपरण करके निर्मा माफ्याओं के द्वारा समाजवादी पार्टी की सत्ता के समय इनके द्वारा प्रस्रे इन माफ्याओं के द्वारा कर दी गई थी उनकी बिद्वा का क्या हुआ और आपने प्रयाग राज में राजु पाल और उमेश पाल की निर्मम हत्या की दृष्ट्य को भी देखा होगा बैन और भाईयों हम प्रस्न पूछना चाहते हैं समाजवादी पार्टी से क्या राजु पाल ये भी तो पिछडी जाती के थे रुमेश पाल भी तो पिछडी जाती के थे इनकी विद्वाओं के मंगल सुत्र क्या हुए कभी ये कभी इन्होंने कभी अपने इन गिर्तियों पर पस्याताप करने का विप्रयास समाजवादी पार्टी ने किया है ये देश के साथ खिलवाड करने का काम कर रहे हैं देश की कीमत पर राजनिती करना चाहते हैं वेन और वाईयों आज हम सब आपसे ही कहने के लिए आए हैं बारती चंता पार्टी देश के लिए राजनिती करती है ये देश विक्सित भारत के रूप में स्तापित हो आत्म निर्वर भारत ब बनेगा तो आत्म निर्वर युवा बनेगा आत्म निर्वर मेलाएं बनेगी आत्म निर्वर किसान बनेगा आत्म निर्वर ब्याफारी बनेगा और देश के अंदर खुसाली आएगी और मोदी जी इसी के लिए कारे कर रहे हैं लेकिन बैन और वाईयों बैन और वाईयों प्रदेश की जंता ने ठोकरा दिया तो देश की जंता कहां पूछ रही है कि पूरे देश के अंदर समाजवादी पार्टी कुल 63 से 64 या 65 सीटों पर चुनाव लड़ी होगी इस से ज़्यादा सीटों पर चुनाव नहीं लड़ी और सरकार बनाने के लिए केंदर में सरकार बनाने के लिए बहुमत चाहिए 273 सीट का बताओ 273 सीट का बहुमत चाहिए और चुनाव लड़ी है कि वो 63 से 65 सीट पर और कह रह गैएंगे कैसा का सरकार बनांएंगी कांगरेस स्वयusi lea mucho इतनी सीटों पर चुनाव नहीं लड़ provocator सरकार बनाएंगी क्या कांग्रेस के नम पर कोई आपके वोड़ देता है क्या साधी बैनोर भाई की इन इन लोगों ने प्रदेश को तवा किया था माफियों क्या तो और मुझे तरस्तो इस बेचारे स्यूपाल पर आती है वो तो किवल जैसे सत्ने नैड की कथा में जज्मान एक होता हो कथा सुनता है और बाद में अन्य लोगों को चूरण बित्रत कर दिया जाता है तो ये किवल चूरण खाने वाले भिक्ति रह गए हैं कभी नेता जी मुलायम सिंग जी के मुख्य सिपा साला रुआ करते थे प्रदेश में तूती बोलती थी और आज क्या हालत है यानि कहें कोई कारिक्रम हो रहा है तो उनको बैठने के लिए सोफा नहीं मिलता है बैठने के लिए हट्ता और चूरण चूरण खाने के आदी हो गए हैं और इसलिए मैं आप सबसे कहना चाता हूँ अरे बीर भूमी है चूरण अवत खाईए बारती जन्ता पार्टी के द्वारा सत्ता में सैभागी बन करके विक्सित भारत और आत्मिर्वर भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए कारिक करिए इसलिए मैं आप से कहने के लिए आया हूँ बैन और वाईयों ये जो माफिया और अपरादियों के लिए फातिया पढ़ने वाले लोग हैं इनसे कहिए कि पांच साल और फातिया के लिए आपको हम दे रहे हैं जाओ खुब पढ़ो देश को आगे बढ़ने तो सहमत है ना ना कि अन्य लोगों का आना जाना बंदो हो जाता था और अब इनके गले में तकती लड़की है कहते हैं हजूर एक बार किवल जान बकस दो ठेली लगा करके आज जीवी का चला लेंगा अब जमीन कबजा नहीं कर पाएंगे लोग पहले बहुते थे ना जो प्लॉट खाली है वह प्लॉट उस पर कबजा करते थे जबरतस्ती सपा का बोल लगा के कबजा कर लेते थे अब भी कबजा कर पाएंगे क्या अब कबजा नहीं कर पाएंगे क्योंकि मालूम है कि पीचे से बुल्डोजर की द्रिष्टी भी पढ़ रही है पढ़ती है वो बहुत ठोस सटिक निसाना लगाता है और जब चलता है न तो ऐसे चलता है कि बड़े-बड़े माफिया की पैटे गीली हो जाती है और बेन और वाईयों में यही कहने के लिए आ जाया हूं यह हमारे लिए गौरव की बात है पांसो वर्सों के बात अयोद्या में रामला भी राजमान ह हुए है है हुए है ना हुए है कोई संदे है क्या बाजबा जो कहती है सोक करके दिखाती है और आप देखना कासी और अयोद्या तो हमारा संकल पूरा वहा अब हम लोग मथुरा की तरफ प्रस्णान कर रहे हैं ब्रजभूमी के विकास के लिए हम आगे बढ़ चुके हैं और ब्रजभूमी के विकास के साथ जस्वंत नगर करहल को जुड़ना होगा सेमत हैं में पूरी जुड़ेगी घर घर जाएंगे मोधी जी का संदेशा लेकर के जाएंगे देश को आतंग बाद और नकसल बाद से मुक्त करने के लिए जो कार्य मोधी जी ने किया है इसके प्रती और अयोत्या में राम लला को विराजमान करने के लिए जो कार्य किया है इसके प्रती कृत्यक्यता ग्यापित कर देवे मोधी जी को पत्र लिख करके समर्तन की घोशना करेंगे करेंगे बैन और भाईयों इसी लिए हम लोगों ने सिज जैबीर सिंग जी को यहाँ पर भारती चंता पार्टी और सयोगी दोनों की प्रत्यासी के रूप में उतार करके भेजा है अब आप सोचो आप सोचो पहले यहाँ पे पहले यहाँ पे रामला मैदान भी ठीक नंसे नहीं था आज देखो ना क्या भब्य बना है क्या भब्य बन चुका है देखो भजपा आएगी तो रामला मैदान बनाएगी रामला का मंडब बनाएगी भई हम लोग तो समाज के लिए करेंगे और सपा आएगी तुभे अपना घर बनाएंगे यही करेंगे ना बनाएंगे करेंगे ना आप मुझे बताओ कि यादों मैं भी इस तिगड़ देने थे तो एक ही परिवार के सप है एक परिवार से बाहर कोई उबर ही नहीं पा रहा है राश्तिय ध्यक्स महला मोर्चा की परिवारी उनकी एक ही परिवार पती पती दोनों ऐसे ही स्विपाल जी को विए चूरण दे दिया बदावे वाले स्योर सथ है कि वहाँ पे हारना है सपा को तो वहाँ का चलो श्यौपाल हारने के लिए ही उनोंने श्यौपाल जी को वहाँ बेज दिया वो तो 100% ते है का है कि सपा का खाता खुलना ही नहीं और इसके बाद फिरोजाबाद में उने बेजा है फिरोजाबाद में फिसली बारी ते हो चुका है कि भाजपा की पक्स में निर्णे ले चुके हैं और पांचवी सीट है बेचारा धर्मिंद्र यादो ना चाते भी फिर आजमगड चला गिया पिसली बार दिनेस लाल यादो निरोवा भोचपुरी का बहुत अच्छा कलाकार है और निरोवा ने पिसली बार ऐसा हराया उनको ऐसा हराया कि दुवारा वे आजमगड नहीं जा पाई डर के मारे और फिर से आजमगड की जंता यही पैसला करने जा रही है लेकिन ये पांच के अलावा क्या कोई दूसरा यदवनसी नहीं था क्या एक परिवार के लावा कोई है ही नहीं क्या बेन और वाईयों ये परिवार वादियों को सबक सिखाने का समय है ये जाती वादी राजनीती को प्रस्त रह दे करके अपने परिवार को भरने वाले और देश की सुरक्सा के साथ सेंद लगाने वाले गरीब मरता था भूकों मरता था स्वास्ते के वहाओं में मरता था मंदिर लूटे जाते थे ब्यापारी ठगा जाता था मेलाओं के जट के साथ खिलवार होता था नौजवानों की नौकरी के साथ उनकी आजीविका के साथ लोग खिलवार करते थे लेकिन आतंगबादियों को बिरियानी खिलाते थे बिरियाने आप सोचो ना समाजवादी पार्टी की सरकार के समय तो आतंगबादियों की मुकदमों को वापस तक करने का इनों ने प्रियास किया था और तब हाई कोट ने टिपणी की थी हाई कोट ने कहा था आज इन दुर्दान तातंगबादियों का मुकदमा वापस ले रहे हो कल इने पदम पुर्सकार दोगे ये नहीं चलेगा और खारिच कर दिया था बैन और भाईयों आपने साथ वर्स में यूपी में कहीं दंगा देखा है क्या कहीं कर्फ्यू देखा है क्या कहीं पर बेटी और बहन की सरियाम इच्जत के साथ खिलवाड करते वे किसी बेशरम बेक्टी को देखा है क्या कोई कर पाएगा क्या आज के दिन पे करेगा तो फिर फ़ल भी बुखतेगा क्यों आयोद्या मैं राम लाला कोई बिराज़मान नहीं करेंगे जो ब्यापारी और बेटी की सुरक्सा के साथ खिलवाड करेगा राम नाम सत्य है कि गारंटी भी हमसे दे लेगा और इसलिए आपसे कहने के लिए बैन और वाईयों आज हम लोग आये हैं किसे जैवीर सिंग जी के नित्रत्तों में आज भारती जनता पार्टी ने उने प्रत्यासी बनाया है से राम नरेस अगनोहत्री जी और यहां के हमारे सभी जन प्रत्निदी गाण, बदादिकारी गाण, ब्लाक पर्मोग गाण ये सभी लोग लग करके आप सब से पील करने के लिए आये हैं बेन और वायों मैं आप से पील करूँगा घर गर जाईए मोधी जी का प्रत्निदी बनिए मेरी अपील भी घर गर पहुचाईए और स्वयम जैवीर सिंग बन करके भारती जनता पार्टी के पकस में मद्दान करने के लिए आप आगे वड़िए आप मद्दान के लिए आगे वड़िए जो भारत के सेनिकों का अपमान करते हैं पुलुआमा के सहीदों का अपमान करते हैं जो भारत की सीमा के साथ खिलवाण करते हैं आतंगबाद और नकसलबाद को प्रस्रे देने का काम करते हैं और माफिया और अपरादियों के लिए फादिया पढ़ने का काम करते हैं इनको एक सरे से खारिज करिए बारती जनता पार्टी को तीसरी बार सत्ता सोपे और मोधी जी के नित्रुत्तों में एक आत्म निर्भर एक खुसाल और एक विक्सित भारत की परकलपना को साकार करने के इस रास्त यग्यमे सहभागी बनिये यही अपील आप सबसे करने के लिए मैं विसेस रुप से इस जस्वंत नगर विदासवा छेत्र में आया हूँ सब लोग सहमत हैं सब लोग सहमत हैं मसे पीछे वाले हूँ सही पूसराओं में सब लोग बताएए पीछे न Hart मेरी आवाच जहाहां तक पहुंश रही है गब राये मत वहाँ तक मेरी आवाच पहुंश रही दोना आप्ला करके मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की भारत माता की जैस्री लाम